नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया नियूस 28 में ये बात करते हैं बिहार की कुछ खास खबरों की लोगों को बक्षा नहीं जाएगा सूत्रों के अनुसार लोगों ने बताया कि वह महला अपने घर में अकेली रहती थी और किसी से भी उसका विवाद नहीं था पिशले साल जब तकर उसका पोस्ट माटम स्थानिय संदर स्पदाल में देर श्राम कराया गया वही मृतिका के पुत्र रविंद्र शर्मा ने बताया कि फोन पर उसे सूशना मिली थी कि उसकी मा की हत्या कर दी गई हो नहीं बताया कि हत्या की सुई-पास के ही कुछा समाज़क परिवार पर है वह लोग हमेश्वा मा के अके रहने का फायदा उठाते थी उन्होंने मताया कि मेरी मा नि हरूद हर सगरी खुभा हुआ है बलट है सभी पुलिस लोग आए थे सभी लोग एक बाबु तुम घबड़ाव मत तुमको इंसाफ मिलेगा जो कैसे मने आप धारदार हतियार से कोदा हुआ है क्या हुआ था आज कुछ नहीं होता है कल जिसे हम को लाया है अधर से दर्वाजा बंद है घर उठी नहीं है तो लोग बोला तो अधर चले गए चुटे लिया डोकर शक आपको लग रहा है कोन हत्या कर सकता है गए एक मिनट हम जब घर गए तो दिखे कि मामी पड़ी हुई है अब सख को हम किसके कहा है बगले में हैं सब इस पीस आपकर यह लोग क्यों नहीं जान रहे हैं वहीं पर सब कुछ हुआ तो दो लाट का गटना है राट लेखा लंगता है तो इनके क्या लगता है कैसे मौत हो गया होगा डर कोन मारा होगा कुछ है शक किसी पे तो नब क्या वाटने हैं बगलिक लोग जिसे हमारा रहते हैं वही होग तरह एंपक किसी तरह नहीं मम्य भी अच्छी थी किसी से कुछ नहीं थे क्या नाम नाम के लिए क्वान कूवर इर्माला कूवर कि उमर कि तना शाड़ सब्सक्णान समझाद ही तो आप अपना नाम बता देजि